हेलो विद्यार्थियों, LV Classes के इस न्यू लाइव स्ट्रीम में आप सभी का स्वागत है। तो वैद्युत धारा के इस लेक्चर में अब आप लोग यहाँ पर जो है इसमें पढ़ेंगे गतिशीलता के बारे में। यहाँ पर गतिशीलता क्या होती है इसके बारे में आपको पढ़ना है, लेकिन इस टॉपिक से पहले आपको अनुगमन वेग यानी कि अपवाह वेग पढ़ाया जा चुका है, तो आप लोगों को अपवाह वेग को अच्छे से तैयार कर लेना है, तब आप यहाँ पर इस टॉपिक को और भी आसानी से समझ जाएंगे। इसके अलावा वैद्युत क्षेत्र के बारे में आपको पहले चैप्टर में ही पढ़ाया गया था, तो ये टॉपिक आपका वैद्युत क्षेत्र इसके अलावा अपवाह वेग से संबंधित है। इसके अलावा आप सभी का टेस्ट जो है कल होगा, इसके लिए आपको पहले से नोटिस दिया गया था, तो कल आप सभी का टेस्ट जो है वो ऐप पर होगा। आप सभी लोग जो है तैयारी करते रहिएगा, पहले से भी आपको बताया गया था। तो यहाँ पर ध्यान दीजिए, इसमें बात हुई है गतिशीलता की, तो गतिशीलता के बारे में याद रखिएगा कि गतिशीलता को हम लोग प्रदर्शित करते हैं म्यू से। गतिशीलता को किससे प्रदर्शित किया जाता है? म्यू से। इसका एक फार्मूला याद रखिएगा, वी डी बटे ई। वी डी क्या है इसके बारे में आपको बताया गया, यही आपका अपवाह वेग या फिर इससे आप बोल सकते हैं अनुगमन वेग। और ई यहाँ पर क्या है, ये आपका क्या है, वैद्युत क्षेत्र, ये आपको पता है। तो यहाँ पर जो है अपवाह वेग और वैद्युत क्षेत्र, इन दोनों का जो अनुपात होता है इसे ही हम लोग बोलते हैं गतिशीलता। या फिर दूसरा ऑप्शन है, यहाँ पर आप वैद्युत क्षेत्र को वन मान लीजिए, यानी कि यहाँ पर इसे क्या बोल दीजिए आप, एकांक, इससे आप मान लीजिए एकांक, यानी कि आप बता सकते हैं कि एकांक वैद्युत क्षेत्र में जो मुक्त इलेक्ट्रॉनों का अपवाह वेग होगा वही जो है यहाँ पर उस आवेश वाहक की गतिशीलता हो जाएगी। ये आप लोग याद रखिएगा कि आवेश वाहकों की गतिशीलता जो है उस प्रकार का अपवाह वेग होता है जो एकांक वैद्युत क्षेत्र में होता है। तो ये आप लोग याद रखिएगा, चाहे इसे आप इकाई मान लीजिए, इस तरीके से आप बता सकते हैं, या फिर अपवाह वेग और वैद्युत क्षेत्र के अनुपात को जो है गतिशीलता बोला जाता है। इसके अलावा गतिशीलता जो है हमेशा धनात्मक होती है, इसलिए आपको कहीं कहीं पर इसकी जगह पर ये मॉड मिलेगा, यानी कि ये फार्मूला आपको ऐसे मिलेगा, मॉड ऑफ वी डी और बटे ई। इसका मतलब यहाँ पर ये अनुगमन वेग का परिमाण दिया गया है, इसका हमेशा धनात्मक मान ही आपको यहाँ पर लेना रहेगा, ये आप लोग याद रखिएगा। इसका परिमाण यानी कि मॉड यहाँ पर लगा होगा। तो आप दूसरे प्रकार से भी बता सकते हैं कि अपवाह वेग के परिमाण, याद रखिएगा, अपवाह वेग के परिमाण तथा वैद्युत क्षेत्र के अनुपात को गतिशीलता बोलते हैं। तो आपको ये फार्मूला याद रखना है और इसी फार्मूले के अनुसार जो है आपको इसकी परिभाषा लिखनी है। तो यहाँ पर ध्यान दीजिए, आप इसमें बताएंगे कि अपवाह वेग, यहाँ पर आप लिखेंगे इसमें अपवाह वेग वेग के परिमाण अपवाह वेग के परिमाण तथा वैद्युत क्षेत्र तथा वैद्युत क्षेत्र के अनुपात को वैद्युत क्षेत्र के अनुपात को गतिशीलता कहते हैं। अनुपात को गतिशीलता कहते हैं। इसके अलावा अगर आप इसमें लिखना चाहें तो आप बता सकते हैं कि इसे जो है म्यू से प्रदर्शित करते हैं, म्यू से प्रदर्शित करते हैं। तो ये आप लोग याद रखिएगा कि यहाँ पर अपवाह वेग के परिमाण और इसके अलावा वैद्युत क्षेत्र जो है इन दोनों का जो अनुपात होता है इसे हम लोग क्या बोलते हैं, गतिशीलता बोलते हैं, और इसे म्यू से जो है प्रदर्शित किया जाता है यानी कि व्यक्त किया जाता है। इसके अलावा पर ध्यान दीजिए, आप यहाँ पर मान लीजिए कि यदि, यदि वैद्युत क्षेत्र, वैद्युत क्षेत्र कैपिटल ई में मुक्त इलेक्ट्रॉनों, मुक्त इलेक्ट्रॉनों बोल सकते हैं या फिर आप चाहे तो इसके जगह पे आवेश वाहक भी बोल सकते हैं, मुक्त इलेक्ट्रॉनों या फिर आप बोल सकते हैं वैद्युत क्षेत्र ई में आवेश वाहकों, आवेश वाहकों का अपवाह वेग, आवेश वाहकों का अपवाह वेग वीडी है। तो, तो अब ध्यान दीजिए, अगर यहाँ पर जो है अपवाह वेग वीडी और इसके अलावा वैद्युत क्षेत्र ई है तो जब आप गतिशीलता लिखेंगे तो इससे आप बताएंगे यहाँ पर म्यू बराबर वीडी, यहाँ पर ध्यान दीजिए वीडी का माड आपको यूज करना है तो ये आप लिखेंगे वीडी इसका माड और बट्टे में आ जाएगा यहाँ पर वैद्युत क्षेत्र की तीव्रता। तो ये यहाँ पर फार्मूला आ जाएगा गतिशीलता का, मॉड ऑफ वीडी बटे ई, ये आपका यहाँ पर अपवाह वेग का परिमाण होगा और ई यहाँ पर वैद्युत क्षेत्र की तीव्रता हो जाएगी। ये आप लोग यहाँ पर याद रखिएगा। इसके अलावा ध्यान दीजिए, आपने एक फार्मूला पढ़ा होगा, आपको इसके पहले बताया गया है। फार्मूला ध्यान दीजिए क्या था, फार्मूला ये था J बराबर एन ई वी डी, ये फार्मूला आपको बताया गया। तो इसके अनुसार ध्यान दीजिए, अगर यहाँ से आपसे वी डी निकालने के लिए बोला जाए तो यहाँ पर ये जो एन ई है वो इसके बटे में आएगा, यानी कि जे और बटे में कितना हो जाएगा एन ई, ऐसा हो जाएगा। आप यहाँ से अनुगमन वेग जब निकालेंगे तो एन ई जो था वो इसके बटे में आ जाएगा। तो इसके अनुसार ध्यान दीजिए, जब आप यहाँ पर फार्मूला बनाएंगे तो ये हो जाएगा फिर म्यू बराबर, देखिए वी डी की जगह पर आप ये वाला मान रख सकते हैं, तो ये हो जाएगा आपका जे बट्टे में ध्यान दीजिए एन, इसके अलावा ई और ये वाला हो जाएगा आपका कैपिटल ई। इस प्रकार से यहाँ पर जो है ये एक इसका फार्मूला मिल जाएगा आपको इस तरीके से, म्यू बराबर जे एन ई और कैपिटल ई। एन यहाँ पर इलेक्ट्रॉनों की संख्या है, ई इलेक्ट्रॉन का आवेश है, कैपिटल ई वैद्युत क्षेत्र है और जे यहाँ पर धारा घनत्व है। इसके बारे में आप पढ़ चुके हैं धारा घनत्व के बारे में। इसके अलावा देखिए एक और भी फार्मूला है आपको, इसके अलावा एक और बताया गया था वी डी बराबर एन, इसके अलावा ध्यान दीजिए यहाँ पर हो जाएगा, यहाँ पर ध्यान दीजिए ये फार्मूला नहीं था, फार्मूला आपका ये था ई इंटू कैपिटल ई और इसके अलावा टाउ और बटे में होता है एम, ये भी एक फार्मूला होता है। अगर आप मान लीजिए वी डी की जगह पर ये वाला मान यूज करते हैं इसमें, तो ध्यान दीजिए क्या होगा, फिर यहाँ पर म्यू बराबर वी डी की जगह पर आप ये वाला मान रखेंगे तो ई कैपिटल ई टाउ बटे में हो जाएगा एम और इसके अलावा यहाँ पर दिया गया है ई। इसमें ध्यान दीजिए ये ई से ई आपका यहाँ पर कैंसिल हो जाएगा, तो इसका मतलब यहाँ पर आ जाएगा फिर म्यू बराबर ई, इसके अलावा टाउ और बट्टे में कितना आ जाएगा एम। इसके अनुसार ध्यान दीजिए यहाँ पर जो है इसका एक और आपको फार्मूला मिल जाएगा म्यू का, गतिशीलता का। इस तरीके से आप ज्ञात कर सकते हैं। ध्यान दीजिए एक ये फार्मूला मिला आपको, इसमें धारा घनत्व तो दिया गया है और यहाँ पर ध्यान दीजिए टाउ यूज हुआ है। टाउ का मतलब श्रांति काल, ये आपको बताया गया जो मुक्त इलेक्ट्रॉन टकराते हैं उनके बीच का जो माध्य समय अंतराल होता है उसे हम लोग श्रांति काल बोलते हैं, ये आपको बताया जा चुका है। तो टाउ यहाँ पर जो है आपका श्रांति काल हो जाएगा। तो इस तरीके से आप यहाँ पर जो है इसके फार्मूले ज्ञात कर सकते हैं। इसके अलावा अगर यहाँ पर हम लोग इसके मात्रक की बात करें, अगर मान लीजिए आपको इसका मात्रक ज्ञात करना है तो अब ध्यान दीजिए यहाँ पर जो हम लोग इसका मात्रक ज्ञात करेंगे।
मात्रक के लिए ध्यान दीजिए, आपको मात्रक किसका चाहिए, म्यू का। तो आप लिख सकते हैं कि म्यू का मात्रक बराबर, अब देखिए यहाँ पर जो भी फार्मूला बताया गया था वी डी बटे ई था, वी डी यानी कि यहाँ पर आप लिख सकते हैं वी डी का मात्रक और बटे, बटे में क्या दिया गया, ई, ई का मात्रक, इनके मात्रक आप यूज कर लीजिए तो आपको यहाँ पर जो है म्यू का मात्रक मिल जाएगा। देखिए वी डी आपका अनुगमन वेग है, वेग यानी कि मीटर प्रति सेकंड, मीटर प्रति सेकंड, यहाँ पर हो जाएगा मीटर प्रति सेकंड। ई का मात्रक आप यूज कर सकते हैं वोल्ट प्रति मीटर, इतना होता है। इसका मतलब ध्यान दीजिए, यहाँ पर अगर आप वोल्ट प्रति मीटर यूज करेंगे तो यहाँ पर ध्यान दीजिए ये मीटर पलट के ऊपर आएगा तो यहाँ पर हो जाएगा मीटर स्क्वायर, ये मीटर और ये वाला मीटर गुणा हो जाएगा जब ये संख्या पलट के ऊपर जाएगी। इसके अलावा ध्यान दीजिए यहाँ पर क्या बचेगा, वोल्ट, और इसके अलावा ये वाला सेकंड, इतना। तो इसका मात्रक आ गया यहाँ पर मीटर स्क्वायर प्रति वोल्ट सेकंड। इस तरीके से यहाँ पर इसे अगर आप संकेत के रूप में लिखते हैं तो ध्यान दीजिए किस प्रकार से आप लिख सकते हैं। यहाँ पर आप लिखेंगे मीटर स्क्वायर प्रति वोल्ट सेकंड, इस तरीके से। तो ये यहाँ पर जो है म्यू यानी कि गतिशीलता का मात्रक हो जाएगा। इस तरीके से आप यहाँ पर इसका मात्रक ज्ञात कर सकते हैं। तो यहाँ पर आप लोग याद रखिएगा, आपको क्या बताया गया इसके बारे में एक मुख्य पॉइंट कि गतिशीलता जो है सदैव धनात्मक होती है। ये पॉइंट आप लोग यहाँ पर इसके बारे में याद रखिएगा कि गतिशीलता, गतिशीलता सदैव धनात्मक होती है, सदैव धनात्मक होती है। तो ये पॉइंट आप लोग यहाँ पर याद रखिएगा कि गतिशीलता जो है ये सदैव धनात्मक होती है, इसका मान कभी भी ऋणात्मक नहीं होता है। तो ये पॉइंट आप लोग यहाँ पर इसके बारे में याद रखिएगा। अब यहाँ पर ध्यान दीजिए ओम का नियम बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक है। तो यहाँ पर ओम ये जो है ये तो आपके वैज्ञानिक का नाम है, पूरा नाम था जॉर्ज साइमन ओम, ये आपके वैज्ञानिक का नाम है, जॉर्ज साइमन ओम। इसके पहले आपको एक नियम बताया गया था जिसमें आपको ये बताया गया था जब भी हम लोग किसी चालक के सिरों के बीच विभवांतर स्थापित करते हैं या विभवांतर आरोपित करते हैं तो हमेशा उस चालक में धारा प्रवाहित होने लगती है। ये आपको बताया गया था कि जब भी किसी चालक के सिरों के बीच विभवांतर स्थापित किया जाता है तो वहाँ पर जो है उस चालक में धारा प्रवाहित होने लगती है। इसी बात को सिद्ध करने के लिए जो है ओम ने जो नियम दिया है उसे ही हम लोग बोलते हैं ओम का नियम। ये नियम जो है इन्होंने याद रखिएगा 1826, कहीं कहीं पर ये 1826, इसके अलावा आपकी एनसीईआरटी में ये 1828 मिल जाएगा, यानी कि ये नियम इन्होंने 1828 में दिया था, ये आपकी एनसीईआरटी में मिल जाएगा। इसके अलावा कुछ अदर बुक्स में आपको ये 1826 भी देखने को मिल जाएगा। चलिए इसमें आपको ज़्यादा कंफ्यूज नहीं होना है, बस आपको ये समझना है कि यहाँ पर ये जो नियम बताया गया था कि जब विभवांतर हम लोग स्थापित करते हैं तो यहाँ पर जो है चालक में धारा प्रवाहित होने लगती है। इसी बात को यहाँ पर सिद्ध करने के लिए ओम ने जो तथ्य दिए हैं उन्हीं तथ्यों को हम लोग बोलते हैं ओम का नियम। तो ओम के नियम को समझने के लिए आप ध्यान दीजिए कुछ पॉइंट। ओम ने ये बताया है कि अगर किसी चालक की भौतिक अवस्था, भौतिक अवस्था जैसे कि मान लीजिए टेम्परेचर यानी कि ताप, अगर इसमें कोई परिवर्तन नहीं हो रहा है यानी कि इसमें कोई भी बदलाव नहीं हो रहा है अगर, तो यहाँ पर उस चालक के सिरों के बीच जो विभवांतर लगाया जाता है वो जो है धारा के समानुपाती होता है, यानी कि धारा के अनुक्रमानुपाती होता है, उस धारा पर निर्भर करता है, आप बोल सकते हैं। ये आपको बताया है ओम ने। ओम ने क्या बताया कि यदि किसी चालक की भौतिक अवस्था जैसे कि ताप, इसमें कोई परिवर्तन अगर नहीं हो रहा है तो इस स्थिति में उस चालक के सिरों के बीच जो विभवांतर लगाया जाता है और तो यहाँ पर जो है विभवांतर लगाने पर वो जो है उस धारा के अनुक्रमानुपाती होता है, यानी कि जब आप विभवांतर आरोपित करते हैं तो उस चालक में जो धारा प्रवाहित होती है ये जो है उसके समानुपाती होता है, यानी कि उस पर निर्भर करता है। अगर आप V का मान बढ़ाएंगे तो I का मान बढ़ेगा, या फिर बोल सकते हैं अगर आप I का मान बढ़ाएंगे तो V का मान यहाँ पर बढ़ेगा। यहाँ पर ये जो है एक दूसरे के समानुपाती हैं, यानी कि निर्भर कर रहे हैं। तो वही ध्यान दीजिए, आप ओम के नियम के अनुसार आप इसमें बताएंगे यहाँ पर कि यदि, यदि किसी चालक, चालक की भौतिक अवस्था, किसी चालक की भौतिक अवस्था अवस्था जैसे कि आप बता सकते हैं ताप, जैसे ताप अपरिवर्तित रहे, यानी कि इसमें कोई परिवर्तन न हो, भौतिक अवस्था जो है अपरिवर्तित रहे, अपरिवर्तित रहे तो चालक के सिरों के बीच, चालक के सिरों के बीच, चालक के सिरों के बीच बीच आरोपित, चालक के सिरों के बीच आरोपित विभवांतर, आरोपित विभवांतर V, चालक में प्रवाहित धारा, चालक में प्रवाहित धारा आई के अनुक्रमानुपाती होता है, अनुक्रमानुपाती होता है, अनुक्रमानुपाती होता है। तो ये आप लोग याद रखिएगा कि यदि किसी चालक की भौतिक अवस्था जैसे कि ताप, अगर ये अपरिवर्तित रहे, अपरिवर्तित का मतलब इसमें किसी प्रकार का कोई परिवर्तन ना हो, तो यहाँ पर चालक के सिरों के बीच जो विभवांतर आरोपित होता है वो चालक में प्रवाहित धारा के अनुक्रमानुपाती होता है। तो अब ध्यान दीजिए, जब आप यहाँ पर ओम का नियम यूज करेंगे तो आप बता सकते हैं ओम के नियम से। तो इस नियम के अनुसार ध्यान दीजिए V proportional to I इतना हो जाएगा, यानी कि V अनुक्रमानुपाती I। अब यहाँ पर ध्यान दीजिए V बराबर, जब यहाँ से अनुक्रमानुपाती का चिन्ह हटाकर आप बराबर लगाएंगे तो एक नियतांक लग जाता है R, इसके अलावा इंटू में I। तो अगर आप I इधर लाएंगे तो ये हो जाएगा आपका V बट्टे I बराबर कितना हो जाएगा R, और R क्या है आपका यहाँ पर नियतांक।
आर यहाँ पर जो है ये एक नियतांक है आपका। तो अब यहाँ पर ध्यान दीजिए, ये आपका क्या है, ओम का नियम है। तो इसके अनुसार ध्यान दीजिए आप ओम का नियम किस प्रकार से बता सकते हैं। यहाँ पर ध्यान दीजिए V बटे आई, यानी कि ये आपका विभवांतर है, ये आपकी धारा है, और इन दोनों का अनुपात क्या है, आर, आर यानी कि नियतांक है। तो आप अगर इस सूत्र के अनुसार ओम का नियम बताना चाहें तो आप बता सकते हैं कि यदि किसी चालक की भौतिक अवस्था जैसे कि ताप में किसी प्रकार का कोई परिवर्तन ना हो रहा हो तो चालक के सिरों पर लगाए गए विभवांतर तथा उसमें प्रवाहित धारा का अनुपात जो होता है वो एक नियतांक होता है, यानी कि विभवांतर और धारा इसका जो अनुपात होगा वो क्या होगा, यहाँ पर नियत होगा। ये आप लोग याद रखिएगा। तो इसके अनुसार ध्यान दीजिए, अगर आप परिभाषा लिखना चाहें तो आप किस प्रकार से बताएंगे, यहाँ पर आप लिख सकते हैं अथवा, यानी कि यहाँ पर ये जो है आप इस नियम को दूसरे प्रकार से भी यानी कि इस फॉर्मूले के अनुसार लिख सकते हैं। चलिए तो अब ध्यान दीजिए, आप इसमें बताएंगे कि यदि किसी चालक किसी चालक की भौतिक अवस्था भौतिक अवस्था जैसे कि ताप ताप में कोई परिवर्तन ना हो, में कोई परिवर्तन ना हो तो चालक के सिरों चालक के सिरों पर लगाए गए सिरों पर लगाए गए विभवांतर चालक के सिरों पर लगाए गए विभवांतर तथा उसमें प्रवाहित धारा उसमें प्रवाहित धारा का अनुपात उसमें प्रवाहित धारा का अनुपात अनुपात नियत होता है।
तो ये आप लोग याद रखिएगा कि यदि किसी चालक की भौतिक अवस्था जैसे कि ताप में अगर किसी प्रकार का कोई परिवर्तन नहीं हो रहा है तो इस स्थिति में जो है चालक के सिरों पर जो विभवांतर लगाया जाता है, विभवांतर और इसके अलावा उसमें प्रवाहित धारा का जो अनुपात होगा वो नियत होता है, ये आप लोग याद रखिएगा। इसके अलावा ध्यान दीजिए, अगर यहाँ पर हम लोग इसमें धारा और विभवांतर के बीच ग्राफ खींचें तो इसके लिए ध्यान दीजिए, अगर यहाँ पर हम लोग धारा और इसके अलावा विभवांतर के बीच ग्राफ अगर बनाएंगे तो ध्यान दीजिए इस तरीके से यहाँ पर ये आपका वाई अक्ष हो जाएगा, तो यहाँ पर ये आपका हो जाएगा एक्स अक्ष और ये हो जाएगा वाई अक्ष। यहाँ पर जो है हम लोग इस एक्स अक्ष की दिशा में ध्यान दीजिए, यहाँ पर हम लोग लेंगे वी और इधर जो है यहाँ पर हम लोग वाई अक्ष की दिशा में लेंगे धारा को। तो अगर यहाँ पर हम लोग धारा और इसके अलावा विभवांतर के बीच ग्राफ बनाएंगे तो इसमें जो है एक सरल रेखा प्राप्त होगी इस प्रकार से, क्योंकि आप लोग देख सकते हैं यहाँ पर जो सूत्र बताया गया V proportional to I, दोनों एक दूसरे के समानुपाती हैं। जैसे जैसे यहाँ पर धारा बढ़ेगी विभव बढ़ेगा, या फिर बोल सकते हैं जैसे जैसे विभव का मान बढ़ेगा धारा भी बढ़ेगी, इसलिए यहाँ पर ग्राफ जो प्राप्त होगा वो एक सरल रेखा के रूप में प्राप्त होगा, क्योंकि एक दूसरे के समानुपाती हैं। ये आप लोग यहाँ पर याद रखिएगा। तो यहाँ पर ध्यान दीजिए, मैंने धातु लिख दिया, ये पॉइंट भी याद रखिएगा कि ओम का नियम जो है वो केवल धातुओं के लिए ही सत्य है। ये आप लोग याद रखिएगा कि ओम का नियम जो है वो केवल धातु चालकों के लिए ही सत्य है। अगर आप ये नोट करना चाहें तो ये नोट कर लीजिए, यहाँ पर आप इसमें लिख सकते हैं कि ओम का नियम, ओम का नियम केवल धातु चालकों के लिए, धातु चालकों के लिए ही सत्य है। तो ये याद रखिएगा कि ओम का नियम जो है यहाँ पर केवल धात्विक चालकों के लिए ही सही माना जाता है। ये पॉइंट आप लोग यहाँ पर इसके बारे में याद रखिएगा। ये आपका एक महत्वपूर्ण टॉपिक है, इससे आपको यहाँ पर याद रखना है। बस मुख्य नियम आपको यही याद रखना है ओम के नियम के लिए, बस आपको इतना ये फार्मूला याद रखना है, V बटे आई बराबर आर, यानी कि V बटे आई बराबर कांस्टेंट, विभवांतर और धारा का अनुपात जो होता है वो कांस्टेंट होता है, यानी कि एक नियतांक होता है। यही आपका इतना मुख्य पॉइंट है ओम के नियम का, बस यही आपको यहाँ पर याद रखना है। इससे संबंधित टॉपिक और भी पूछे जाते हैं, जैसे कि ध्यान दीजिए, यहाँ पर ध्यान दीजिए, इसमें लिखा गया है मुक्त इलेक्ट्रॉनों के अपवाह वेग के आधार पर ओम के नियम का निगमन कीजिए, या फिर आ सकता है मुक्त इलेक्ट्रॉन सिद्धांत थ्योरी से जो है यहाँ पर इलेक्ट्रॉनों के अनुगमन वेग के आधार पर ओम के नियम का निगमन कीजिए। बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक है, इसे आप अभी से इंपॉर्टेंट नोट कर लीजिए। ये आपका टॉप मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, सबसे ज़्यादा बार रिपीट हुआ है यहाँ पर ये डेरिवेशन, तो इससे आपको अच्छे से तैयार करना है। सबसे पहले ध्यान दीजिए, यहाँ पर बात हुई है अपवाह वेग की, इसके आधार पर जो है आपको ओम के नियम का निगमन करना है। तो ध्यान दीजिए, आप इसमें कुछ पॉइंट मान लीजिए। आप मान लीजिए यहाँ पर कि माना माना किसी चालक की लंबाई, किसी चालक की लंबाई L तथा क्षेत्रफल क्षेत्रफल A है। इतना आप मान लीजिए कि किसी चालक की लंबाई L है और अनुप्रस्थ परिच्छेद का जो क्षेत्रफल है वो कितना है, A है। आप यहाँ पर बताएंगे जब चालक के जब चालक के सिरों पर विभवांतर स्थापित किया जाता है, सिरों पर विभवांतर V स्थापित किया जाता है, किया जाता है तो उसमें धारा प्रवाहित होती है, तो उसमें धारा प्रवाहित होती है। ये आपको बताया जा रहा है कि जब भी हम लोग किसी चालक के सिरों के बीच विभवांतर आरोपित करते हैं तो उसमें क्या होता है, धारा प्रवाहित होती है। आप मान लीजिए यहाँ पर कि जो चालक है उसमें इलेक्ट्रॉनों की संख्या n है, तो आप लिखेंगे कि यदि यदि चालक के एकांक आयतन में एकांक आयतन में मुक्त इलेक्ट्रॉनों की संख्या मुक्त इलेक्ट्रॉनों मुक्त इलेक्ट्रॉनों की संख्या n तथा तथा उनका अनुगमन वेग, अनुगमन वेग यानी कि जो मुक्त इलेक्ट्रॉन है उनका अनुगमन वेग जो है वो वीडी है। तो अब ध्यान दीजिए, यहाँ पर जो है ये मान लिया गया है कि जो चालक के मुक्त इलेक्ट्रॉन है उनका अनुगमन वेग क्या है, वो वीडी है। अनुगमन वेग या फिर बोल सकते हैं आप अपवाह वेग भी बोल सकते हैं। तो यहाँ पर ध्यान दीजिए, इस समय जो धारा प्रवाहित होगी उसका फार्मूला आप लिखेंगे आई बराबर N E A V D. आपको सभी के बारे में पता है, एन यहाँ पर ये संख्या हो गई, ई आवेश है, ए क्षेत्रफल है और वी डी यहाँ पर जो है अनुगमन वेग है। इससे आप मान सकते हैं यहाँ पर समीकरण नंबर एक। अब इसके बाद ध्यान दीजिए, अब आप यहाँ पर लिखेंगे इसमें चालक के सिरों, चालक के सिरों के बीच आरोपित विभवांतर, आरोपित विभवांतर। तो अब ध्यान दीजिए, अब यहाँ पर आपको चालक के सिरों के बीच आरोपित विभवांतर ज्ञात करना है और विभवांतर ज्ञात करने के लिए ध्यान दीजिए आपको एक फार्मूला पढ़ाया गया है, वी डी बराबर ई वी टाउ बटे एम एल। ये एक फार्मूला आपको पढ़ाया गया पहले से, इसी फार्मूले का यूज करके आपको यहाँ पर विभवांतर ज्ञात करना है। देखिए कैसे, ये वी है आपका विभवांतर, तो V बराबर, देखिए अगर आप यहाँ से V का मान ज्ञात करते हैं यानी कि इस कैपिटल V का, तो ये m इंटू एल इधर गुणे में आएगा, यहाँ पर हो जाएगा m L। इसके अलावा आपका ये दिया गया है वी डी बट्टे बट्टे में आ जाएगा आपका E और इसके अलावा टाउ, इतना हो गया। इससे आप मान लीजिए समीकरण नंबर दो। अब यहाँ पर हम लोग समीकरण दो को समीकरण एक से भाग करेंगे, तो आप लिख सकते हैं कि समीकरण दो को समीकरण एक से भाग करने पर, तो अब यहाँ पर ध्यान दीजिए, दो को हम लोग एक से भाग कर रहे हैं। भाग करते समय हमेशा याद रखिएगा बाएं पक्ष को बाएं पक्ष से और दाएं पक्ष को दाएं पक्ष से। तो यहाँ पर दिया गया है V बटे आई, ये हो जाएगा आपका बायां पक्ष बराबर, यहाँ पर ध्यान दीजिए ये दिया गया है आपका N E A V D और यहाँ पर ध्यान दीजिए एम एल वी डी बटे बटे में ये हो जाएगा ई टाउ इतना हुआ। आई भी आपका बट्टे में, तो यहाँ पर ध्यान दीजिए एन ई इस प्रकार से, इसके अलावा ए और वी डी इतना हो गया। अब इसमें ध्यान दीजिए, अब यहाँ पर जो है आपका वी डी से वी डी ये जो है कैंसिल हो जाएगा। इसके अलावा देखिए यहाँ पर अब आएगा वी बट्टे आई बराबर यहाँ पर हो जाएगा एम एल बट्टे, बट्टे में ध्यान दीजिए आपका हो जाएगा एन, इसके अलावा ई का गुणा हो जाएगा ई स्क्वायर, इसके अलावा ध्यान दीजिए यहाँ पर दिया गया टाउ और ए, तो यहाँ पर हो जाएगा टाउ ए, इतना आ गया यहाँ पर। अब इसमें ध्यान दीजिए यहाँ पर ये जो आया है ये दिए गए ताप के लिए एक नियतांक का कार्य करेगा। आप बता सकते हैं यहाँ पर दिए गए, दिए गए ताप तथा चालक हेतु, दिए गए ताप तथा चालक हेतु, देखिए जो चालक दिया गया है उसकी लंबाई और क्षेत्रफल ये आपका नियत, यानी कि लंबाई और क्षेत्रफल नहीं बदलेगा यहाँ पर। इसके अलावा द्रव्यमान भी नहीं बदलेगा, इलेक्ट्रॉनों की संख्या भी नहीं बदलेगी, आवेश भी नहीं बदलेगा और यहाँ पर श्रांति काल भी परिवर्तित नहीं होगा दिए गए ताप और चालक के लिए। इसका मतलब यहाँ पर एम एल बटे N E square tau A, ये जो है यहाँ पर दिए गए ताप के लिए क्या हो जाएगा आपका नियतांक हो जाएगा, यानी कि कांस्टेंट वैल्यू हो जाएगी इस प्रकार से। और यहाँ पर ये जो नियतांक आपको दिया गया है ये, इसलिए यहाँ पर ये जो है आपका किसके बराबर होगा, यहाँ पर ये जो है आपका बराबर हो जाएगा आर के, इसे हम लोग लिखते हैं आर से, एम एल बटे यहाँ पर आ जाएगा N E square tau A. इस प्रकार से यहाँ पर ये किसके बराबर होगा आपका आर के बराबर होगा, क्योंकि ये नियतांक है और वी बटे आई बराबर आप पहले से भी आर पढ़े हैं, तो यहाँ पर इसका मान किसके बराबर हो जाएगा, आर के बराबर हो जाएगा। ये जो है आपका आर के बराबर होगा। इस तरीके से आप यहाँ पर जो है ये ज्ञात कर सकते हैं। अब इसमें आप ध्यान दीजिए, यहाँ पर जो अभी फार्मूला हम लोगों ने ज्ञात किया है ये आप देखिए यहाँ पर v, तो आप यहाँ पर लिखेंगे अतः v बटे आई बराबर, देखिए ये आपका क्या है, नियतांक है, किसके बराबर है, आर के बराबर है, आर और बराबर आप क्या बता सकते हैं, नियतांक।
तो अब ध्यान दीजिए, आपको ओम के नियम में यही बताया गया है, V बटे आई बराबर आर जो होता है ये क्या होता है आपका एक नियतांक होता है, यानी कि विभवांतर और धारा का अनुपात क्या होता है, नियत होता है, यही आपको बताया गया। तो आप बता सकते हैं यहाँ पर जो कि आप इसमें बताएंगे यहाँ पर जो कि ओम का नियम है, ओम का नियम है। तो यही आपको यहाँ पर सिद्ध करना था, मुक्त इलेक्ट्रॉनों के अनुगमन वेग के आधार पर ओम के नियम का निगमन करना था। बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक है, इससे आपको अभी से अच्छे से तैयार कर लेना है, क्योंकि इसका डेरिवेशन जो है हर वर्ष जो है आपको देखने को मिल जाएगा, इसलिए आप लोग इसे अभी से तैयार करते रहिए। जब आपके स्कूल में एग्जाम होंगे, हाफ ईयरली एग्जाम होंगे, तो वहाँ पर भी इस टाइप के क्वेश्चन अक्सर आपको देखने को मिलेंगे, इसलिए आप लोग इसे जो है बहुत ही अच्छे से तैयार करिएगा। इसके अलावा आप सभी लोग जो है यहाँ पर कमेंट करते रहा करें, अगर कोई भी समस्या होगी तो उसे जो है टेक्निकल टीम के द्वारा यहाँ पर रिजॉल्व करा दिया जाएगा। तो आप सभी लोग जो है अच्छे से अपनी तैयारी करते रहिए। आज की क्लास मैं यहीं पर ख़त्म करूँगा, बाकी के टॉपिक मैं आपको नेक्स्ट वीडियो में बताऊँगा। धन्यवाद।